हमारे सामने जो क्वेश्चन है तो सबसे पहला क्वेश्चन है बाढ़, सूखा, भूकंप, चक्रवात, ठीक है, बाढ़, सूखा, भूकंप, चक्रवात इत्यादि जैसे प्राकृतिक आपदाओं के मामले में किस ग्रामीण डाक जीवन बीमा पॉलिसी के लिए प्रीमियम के बकाया के रूप में एक वर्ष तक कोई ब्याज जो है, कोई ब्याज नहीं लिया जाता है, कोई ब्याज नहीं लिया जाता है। इसमें हम सही आंसर क्या देखने वाले हैं, हमारा जो ये क्वेश्चन है बीमा से संबंधित, तो इसका सही आंसर है ग्राम प्रिया। ऑप्शन नंबर आपका बी कहलाएगा ग्राम प्रिया में, ठीक है, अच्छी तरह से याद रखेंगे, ये ग्रामीण डाक जीवन बीमा ग्राम प्रिया कहलाती है। दूसरा आंसर जो है उषा देवी जी आपने सबमिट किया है टू सी। टू सी मतलब कि आधार के नामांकन, नया नामांकन, ठीक है, नया इनरोलमेंट जब भी होता है आधार कार्ड का तो उस समय कोई भी पेमेंट नहीं लगती है। तो यहाँ पे क्या आंसर है, निःशुल्क। टू सी आंसर राइट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम आंसर सबमिट करेंगे टू सी, राइट। इसके साथ ही हम जो है अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा तीसरे नंबर का और चौथे नंबर का एक साथ जो है आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पे कमेंट आप कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है आज की इस वीडियो में। सभी क्वेश्चन जो है नई पेंशन प्रणाली, ठीक है, नई पेंशन प्रणाली जो है न्यू पेंशन सिस्टम जिसे आप कहेंगे, और इसका जो पूरा आप N P S, N P S new pension system scheme जो है, ठीक है, एनपीएस के कार्यान्वयन और मॉनिटरिंग के लिए नोडल एजेंसी कौन है? तो इसका जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। और आप सभी कर्मचारियों का जो है एनपीएस अब कटता होगा टेन परसेंट आपकी सैलरी प्लस डीए का। तो यहाँ पे आप P R D A, P F R D A, option number कौन सा, थ्री का, ऑप्शन नंबर थ्री का बी, थ्री का बी आंसर आपका राइट होगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए इसके साथ ही हम चौथे नंबर के क्वेश्चन में पहुंचते हैं और चौथे नंबर क्वेश्चन में बोला गया है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के लिए, ठीक है, आयु सीमा क्या निर्धारित है? सत्तर वर्ष, सत्तर वर्ष। आपने सही आंसर सबमिट किया है, यहाँ पे सत्तर वर्ष आंसर आपका होगा। सुकन्या समृद्धि अकाउंट जो है, यहाँ इस अकाउंट से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है, आपको बताना है सुकन्या समृद्धि खाता कितने वर्षों के बाद बंद किया जा सकता है, कितने वर्षों के बाद जो है बंद किया जा सकता है। तो सुकन्या समृद्धि खाता जो है आप इसके बारे में अच्छी तरह से जानते हैं कि आपको दो सौ पचास रुपये से यह खाता ओपन होता है। अठारह वर्ष की लड़की जब भी हो जाएगी तो वह अपने पैसे को जो है फिफ्टी परसेंट निकाल सकती है। टोटल क्लोज होगा तो जब अकाउंट ओपन होगा उस डेट से, मतलब उस जीरो डेट से, और इक्कीस वर्ष खाता खोलने की तारीख से इक्कीस वर्ष के बाद जो है उस खाते को बंद किया जा सकता है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे सी कहलाया, फाइव सी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यह क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये आपको ध्यान रखना है। दीनदयाल स्पर्श योजना के अंतर्गत दी जाने वाली छात्रवृत्ति की राशि कितनी है? दीनदयाल के तहत जो है छात्रवृत्ति राशि जो दी जाती है वो कितनी है? तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है आंसर छः हजार रुपये प्रति वर्ष, मतलब मंथली पाँच सौ रुपये के हिसाब से एक साल में छः हजार रुपये। क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी आंसर, ठीक है, सिक्स का बी आंसर आप सबमिट कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारा जो अगला क्वेश्चन है, सिंगल माई स्टाम्प सीट में कितने स्टैंप होते हैं? एक सीट में कितने स्टाम्प होते हैं? ठीक है, सिंगल माई स्टाम्प पे जो होते हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे माई स्टाम्प सीट में जो है टोटल ट्वेल्व होती है, मतलब कि आपका ऑप्शन यहाँ पे डी कहलाएगा। ठीक है, इसे आपको गलत बिल्कुल भी नहीं करना है, बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन लिए गए हैं। डैश, ठीक है, के मामले में डाक वस्तु का पंजीकरण करना अनिवार्य होता है। ऐसा कौन सा मामला है या फिर कौन सा ऑप्शन है जहां पे आपको पंजीकरण, ठीक है, करना अनिवार्य माना जाता है? कोई भी पार्सल जिसका वजन चार किलोग्राम से अधिक है, कोई भी मूल्य देय वस्तु, डाक वस्तु या उपरोक्त ए और बी। तो कोई भी वस्तु जिसका चार किलोग्राम से अधिक वजन है, ये पहली लाइन जो है यहाँ पे आपकी राइट है, और इसके साथ ही कोई भी मूल्य देय डाक वस्तु, तो यह भी राइट है। तो फिर क्या हो जाएगा, उपरोक्त दोनों, एट का सी आंसर कहलाएगा आपका, जो सही ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट से संबंधित, और नाइन नंबर का क्वेश्चन है, ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट का जो अधिकतम वजन है, ठीक है, जिसे आप निःशुल्क भेज सकते हैं, उसका क्राइटेरिया जो है सात किलोग्राम है। सात किलोग्राम मतलब कि ऑप्शन आपका नाइन का ए ऑप्शन कहलाया। नाइन का ऑप्शन कौन सा है, ए ऑप्शन है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारे पास में दो क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है, दो क्वेश्चन कौन कौन से हैं, दस ग्यारह है, बारह नंबर का क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं। तो हमारा जो दस नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पे हम देख रहे हैं कि मुद्रित पुस्तक वाले पुस्तक पैकेट के लिए अधिकतम वजन सीमा क्या है। अधिकतम वजन सीमा बोला गया है, तो इसके लिए मुद्रित पुस्तकों, ठीक है, मतलब कि प्रिंटेड बुक जो है, मुद्रित पुस्तक वाले पुस्तक packet, book packet containing printed books, इसका जो है वजन सीमा फाइव किलोग्राम है। तो हमारा सही आंसर टेन का बी, टेन बी आंसर कहलाया।
बिजनेस पार्सल डाक वस्तुओं के लिए न्यूनतम शुल्क डैश के डैश की वजह से शुरू होता है। बिजनेस पार्सल जो है कितने किलोग्राम से स्टार्ट होता है मिनिमम, ठीक है, तो यहाँ पे टू किलोग्राम। अंतरराष्ट्रीय स्पीड पोस्ट, ठीक है, के लिए सामान्य अधिकतम वजन सीमा क्या है? स्पीड पोस्ट के लिए जो है ईएमएस के लिए वजन सीमा 35 किलोग्राम निर्धारित है। तो आपने सही आंसर सबमिट किया किया है ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर बी, ट्वेल्व बी आपका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे हमारा जो अगला क्वेश्चन है बहुत ही धुंधला है, यहाँ पे फोटो खींचते समय थोड़ा दिक्कत हो गई है। स्पीड पोस्ट वस्तुओं के वितरण में देरी के मामले में, ठीक है, क्या शुल्क है? स्पीड पोस्ट की जो वस्तुएं हैं इस पे वितरण के समय देरी के मामले में क्या शुल्क है, इस प्रकार से पूछा गया। स्पीड पोस्ट शुल्क का दोगुना, केवल स्पीड पोस्ट शुल्क एक हजार रुपये या फिर सौ रुपये। आंसर यहाँ पे क्या हो जाता है? आंसर तेरह नंबर का बी, केवल स्पीड पोस्ट शुल्क, जो भी स्पीड पोस्ट का चार्ज होगा वो प्राप्त होगा। घरेलू स्पीड पोस्ट प्रोविजन माल की बीमा राशि की अधिकतम सीमा क्या हो जाती है? तो यहाँ पे सही आंसर है क्वेश्चन नंबर चौदह पे आंसर एक लाख होती है। तो सी आंसर हो जाएगा आपका इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख एक लाख, ठीक है, वन लाख। चौदह का सी आंसर है। पंद्रह और सोलह नंबर का क्वेश्चन आप देख सकते हैं एक साथ में, दोनों क्वेश्चन आपके पास में है। पोस्ट बॉक्स के किराएदार को अपने पते में परिवर्तन के बारे में कितने दिनों के भीतर पोस्टमास्टर को सूचना देना चाहिए? जब यह क्लॉज हम पढ़ा रहे थे पचपन और छप्पन नंबर के क्लॉज में अपना यह आता है, ठीक है। तो पोस्ट बॉक्स जो है पहले आता है, ये पचपन नंबर के क्लॉज में आता है पीओ गाइड पार्ट वन के। तो अपने पते के परिवर्तन के बारे में पोस्ट मास्टर को पहले से एक लेटर देना होगा, वह कितने दिन पहले एक लेटर देना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सात दिन पहले वहां पे पहुंचाना है लेटर। फ्रैंक की गई निम्नलिखित डाक वस्तुओं को अदत्त माना जाएगा। अदत्त माना जाएगा कौन, किस कंडीशन में? पत्र पेटी में डाली गई वस्तु, बाद की तारीख वाली, पिछली तारीख वाली। तो ऑप्शन यहाँ पे आपके जो है लगभग चारों, चारों नहीं तीनों सही है, तो डी ऑप्शन आपका हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, सोलह डी पंद्रह बी।
पंद्रह बी और सोलह डी एकदम राइट आंसर है, कोई भी यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं है किसी भी प्रकार से। डाकघर डाक वस्तुओं पर डाक शुल्क के भुगतान को डैश के रूप में स्वीकार नहीं करेंगे। किस प्रकार से स्वीकार नहीं करते हैं? तो यहाँ पे जो है रेवेन्यू स्टाम्प है, तो रेवेन्यू स्टाम्प का प्रयोग जो है डाक भार चुकाने के लिए नहीं किया जा सकता है। ठीक है, यह क्वेश्चन जो है बहुत मोस्ट है, कई बार आता भी है और ये कई सालों से रिपीट हो रहा है, किसी न किसी सर्किल में रिपीट हो जाता है कि रेवेन्यू स्टाम्प वाला, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 है, 18 में हम पहुंचते हैं और सही आंसर यहाँ पे देखेंगे। ठीक है, 18 नंबर में क्या बोला गया है कि पंजीकृत समाचार पत्र, पंजीकृत समाचार पत्रों के, ठीक है, पैकेट रविवार और डाकघर अवकाशों के दिन बिना किसी विलंब शुल्क के भुगतान किए स्वीकार किए जाते हैं। तो तीन प्रकार के ऑफिस होते हैं यहाँ पे, एक होता है पी एस, पी एस ओ, एक होता है आर एम एस और एक होता है एन पी ओ। तो ये तीनों ऑफिस में क्या होता है, निःशुल्क जो है स्वीकार किया जाता है बिना लेट फीस के। तो आपका आंसर यहाँ पे डी कहलाएगा, ऑल ऑफ द एबव। ठीक है, इसे अच्छी तरह से याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर डी है, जहाँ पे विलंब शुल्क के साथ जो है विलंब शुल्क लागू नहीं होते हैं तीन प्रकार के, तीन प्रकार के ऑफिस में। बहुत बार जो है तो आंसर में सिर्फ यहाँ पे रात्रिकालीन डाकघर ही डाल देते हैं, जो गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे तीनों ऑफिस कहलाएंगे अपने। अगला क्वेश्चन है, सेना डाकघर के पते पर निम्नलिखित डाक वस्तुओं को बुक नहीं किया जाएगा। सेना डाकघर के पते पर निम्नलिखित डाक वस्तुओं को बुक नहीं किया जाएगा। कौन सी वस्तुओं को? मनी ऑर्डर को, स्पीड पोस्ट को, पंजीकृत को, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। सेना डाकघर के पते पर निम्नलिखित डाक वस्तुओं को बुक नहीं किया जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो ये कुछ भी नहीं बुक होता है यहाँ पे। इनके डायरेक्ट पते पर ये कुछ भी बुक नहीं होता है। छप्पन ए पी ओ, निन्यानवे ए पी ओ पे जाता है ये। ठीक है, अगला है महाराष्ट्र डाक सर्किल डैश के प्रशासनिक नियंत्रण में काम करता है। महाराष्ट्र सर्किल जो है आंसर भी सबमिट किए हैं आप, मुख्य पोस्टमास्टर जनरल। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, मुख्य पोस्टमास्टर जनरल। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा लंबा सा यहाँ पे है, इसे थोड़ा जूम करने का हम प्रयास करते हैं, अगर हो सकता है बढ़िया रहेगा, आप सभी को बराबर दिखेगा। देखो भैया बराबर, वेरी गुड। और थोड़ा जूम हो जाओ, गुड।
ट्वेंटी वन, भारत शासन सेवार्थ, ठीक है, ओ आई जी एस जहाँ पे रहता है, लिखे होने पर इसे डाक वस्तु के निचले बाएं कोने में दर्ज किए जाने वाले हस्ताक्षर और आधिकारिक पदनाम का आधार होना चाहिए, किस प्रकार से? ठीक है, ऑप्शन दिए गए हैं सर आपके पास में, इन सभी ऑप्शन में से आपका जो सही ऑप्शन है उसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे देखते हैं, डाक वस्तु भेजने वाले अधिकारी के, तो इनका होना चाहिए। प्रधान लिपिक या उससे कार्यालय के अधीक्षक, यह सही है। अन्य उत्तरा उत्तरदायी अधिकारी जिसे प्रेषण का सौंपा गया है, ये सही है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका डी, डी आपका राइट होता है ट्वेंटी वन पे, ट्वेंटी वन का डी राइट आंसर आपका कहलाया। चलिए अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं। यदि डाक द्वारा प्रेषण के दौरान कोई डाक वस्तु डाकघर गाइड भाग वन के खंड दो सौ तेरह के उपखंड एक या दो के प्रावधान का उल्लंघन करती हुई पाई जाती है तो इसे को भेज दिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपका सही आंसर कौन सा कहलाएगा? अगर कोई भी प्रावधानों का उल्लंघन करता, मतलब डाक जो आप भेज रहे हैं उस पर नाम पता अच्छी तरह से नहीं लिखा हुआ है या फिर जिसका कोई तलाश नहीं किया जा सकता है, बाद में उसको ऊपर नीचे कहीं भेजने वाले का और पाने वाले का पता नहीं रहता है, तो उसे आर एल ओ भेज दिया जाता है। कहाँ? पुनः प्रेषण कार्यालय, R L O, option number B, ऐसे डाक वस्तुओं को आर एल ओ भेजा जाता है। बाईस नंबर का बी आंसर। चलिए, सभी खतरनाक औषधि और स्वापकों का प्रेषण प्रतिबंधित है जैसा कि डैश में परिभाषित किया गया है। तो खतरनाक औषधि अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, ठीक है, तेईस का कौन सा सही आंसर है? उन्नीस सौ तीस है सर, ठीक है, पैंतीस नहीं है, तीस, ये ऑप्शन है आपका राइट। तो यहाँ पे आंसर कौन सा? उन्नीस सौ तीस अधिनियम के तहत जो उस पर डिस्क्राइब किया गया है, इन्हें आप नहीं भेज सकते हैं, प्रतिबंधित है ट्रांसमिशन में। चौबीस नंबर का क्वेश्चन है, TMO transit mail office, TMO का फुल फॉर्म हो जाता है ट्रांजिट मेल ऑफिस में निम्नलिखित कार्य नहीं किया जाता है। तो निम्नलिखित कार्य नहीं किया जाता है, कौन कौन से वर्क यहाँ पे जो है नहीं होते हैं टीएमओ में? तो यहाँ पे दिया गया है बंद थैलों की प्राप्ति, ठीक है, receipt of close bag, dispatch of close bag, sorting of article, और लास्ट ऑप्शन है नन ऑफ द अबव। तो दिए गए ऑप्शन में से आप सही आंसर सबमिट कर सकते हैं। अभी हमारे कमेंट बॉक्स में किसी का आंसर दिखाई नहीं दे रहा है, तो यहाँ पे आपका काम कौन सा नहीं हो सकता है? डाक वस्तुओं की छटाई, सॉर्टिंग का काम जो है यहाँ पे नहीं होता है ट्रांजिट मेल ऑफिस में। चौबीस का C answer, Sandeep Singh ji, very good.
पच्चीस नंबर का क्वेश्चन आपके पास है, उस छंटाई सहायक को क्या कहते हैं या क्या कहा जाता है जो अपने काम के घंटों के केवल एक भाग में एक छंटाई कार्यालय में उस सेट की सहायता के लिए काम करता है जहां काम अधिक है, ठीक है ना। सब्सिडियरी सॉर्टिंग असिस्टेंट या mail sorting assistant, head sorting assistant या सब सॉर्टिंग असिस्टेंट, चार प्रकार से यहाँ पे नाम बताए गए हैं और सही आंसर आपका यहाँ पे होता है subsidiary sorting assistant, S S A, god sorting assistant. Sukanya Samriddhi account S S A आप कह सकते हो। पार्सल थैले में होता है साधारण पंजीकृत पार्सल, वीपी पार्सल, बीमित पार्सल। पार्सल थैले में तो ये सारी चीजें जो है आप रख सकते हैं, तो आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाता है। बहुत सरल और आसान क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सत्ताईस नंबर पे हम चलते हैं। रोकड़ थैले के संबंध में निम्नलिखित प्रासंगिक नहीं है, क्या चीजें नहीं है। सत्ताईस नंबर का जो क्वेश्चन है यहाँ पे आप देखेंगे, रोकड़ थैले देय थैले होते हैं, नकदी थैला जो है यहाँ पे देखेंगे, कैश बैग और ड्यू बैग। ड्यू बैग मतलब जो डेली जाते हैं, ठीक है, तो कैश बैग डेली नहीं जाता है, जब कैश रहेगा तब जाएगा, इसलिए ये ऑप्शन आपका सॉरी के संबंध में नहीं है, ठीक है, नहीं बोला गया है तो ये अपना जो है सही हो जाता है। पहला ऑप्शन दे थैले नहीं है। बाकी ऑप्शन आप देखें, रोकड़ थैले समानता है खाता थैलों में संलग्न करके प्रेषित किए जाते हैं, आपका सही है। रोकड़ थैले से संबंधित ये लाइन आप ध्यान रखेंगे, इस प्रकार से कभी पूछा गया तो आंसर सही माना जाएगा। सी में क्या है, रोकड़ थैले समानतः पंजीकृत थैले में संलग्न करके भेजा जाता है, ठीक है, रजिस्टर्ड थैले में कैश बैग को भेजते हैं, ठीक है ना, रजिस्टर्ड थैले में कैश बैग को ही भेजते हैं। रोकड़ थैला जिसे आप कैश बैग कहेंगे सामान्यतः, ठीक है, शाखा कार्यालय थैले में संलग्न करके भेजे जाते हैं, तो यह राइट आंसर भी आपका राइट है। पहला क्या है, दे थैले नहीं है, जब कैश होता है तब जाता है, रोज नहीं जाता है। ड्यू बैग मतलब रोज जाने वाले, ठीक है। अट्ठाईस नंबर का क्वेश्चन आपके पास है, निम्नलिखित का संबंध कार्यालय की फाइलों और अन्य आधिकारिक कागजातों को संलग्न करने के लिए उपयोग किए जाने वाले थैले से है और सचिवालय या उच्च सचिवालय के मुख्यालय कार्यालय द्वारा बंद किया जाता है, तो इसे क्या कहेंगे, कैंप थैला, असाधारण डाक, बी ऑर्डर या उपरोक्त सभी। अट्ठाईस नंबर का जो आंसर है तो इसमें हम कैंप बैग में ये सारी चीजें रखते हैं। अट्ठाईस का पहला आंसर कहलाया आपका भी यहाँ पे, अट्ठाईस का आंसर पहला, कोई दिक्कत नहीं, बहुत सही आंसर है आपका भी आंसर सही यहाँ पे आया है। अब हमारे पास में दो क्वेश्चन यहाँ पे दिखते हैं और इसे आप जो है सही आंसर बता सकते हो।
फोटो सही नहीं है। रेल स्टीमर लाइन या फिर वह ऐसा हिस्सा जो आरएमएस सेक्शन पर काम करता है क्या कहलाता है? ठीक है, रेलवे स्टीमर लाइन हर जगह काम करने वाला सेक्शन, आरएलओ, टीएमओ या बीट, इस प्रकार से ऑप्शन दिया गया है। तो एक बीट होती है, ठीक है, बीट काम करती है यहाँ पे। उनतीस नंबर पे डी आंसर आपका। और इसके साथ ही तीस नंबर जो है ट्रायल कार्ड जो होता है, आजमाइशी कार्ड, इसे आप दूसरे शब्दों में आजमाइशी कार्ड कई बार नाम से आता है। और इसके फॉर्म नंबर को भी पूछा जाता है कि यह किस फॉर्म में रहता है, तो हम ट्वेंटी सिक्स ए में रहता है, इसका फॉर्म नंबर है, यहाँ पे तो दिया गया है लेकिन कई बार इसके फॉर्म को भी पूछ लेते हैं, तो इसे आपको बताना पड़ेगा। इसमें किस प्रकार की चीज़ें होती हैं, अदत्त पोस्ट कार्ड, सेवा पोस्ट कार्ड, निजी पोस्ट कार्ड या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो तीस नंबर का हमारा जो सही आंसर है सर्विस पोस्ट कार्ड, तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे तीस का बी कहलाएगा। चलिए ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारे पास में अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, हीराकुंड जल विद्युत परियोजना कहाँ पे है? ठीक है, पंजाब, उड़ीसा, असम, आंध्र प्रदेश। जीके का क्वेश्चन है, जीके क्वेश्चन जो है बहुत बार जो है गलतियां हो जाती हैं, तो आपका सही आंसर यहाँ पे उड़ीसा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका है। नागार्जुन सागर बांध नदी पर बना बनाया गया है, किस नदी पर? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं महानदी, दामोदर, कृष्णा, कावेरी, नागार्जुन सागर बांध। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। इसके साथ ही हम मैथ के क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। तो बत्तीस नंबर का अपना सी आंसर है कृष्णा नदी जो है, ऑप्शन नंबर सी आपकी राइट है। अगला क्वेश्चन क्या है, स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो ऑप्शन आपके पास में चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से हमारा सही आंसर कौन सा हो जाएगा? सी राजगोपालाचारी, डी आंसर। चौंतीस नंबर पे क्या है, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी में स्थित होती है। सबसे ल, सबसे लंबी हड्डी मानव शरीर में कहाँ पे होती है? तो यहाँ पे आपका सही आंसर कौन सा हो जाता है? Option number C. क्वेश्चन यहाँ पे थोड़ा सा स्लो, ये स्लो कह सकते हैं, धुंधला दिखेगा आपको। महिला टी ट्वेंटी अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में शतक लगाने वाली पहली भारतीय कौन थी? ठीक है, महिला टी ट्वेंटी में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला पूछा गया है, तो आप सभी को पता होगा यहाँ पे कौन है, Harmanpreet Kaur. Option number B है हरमनप्रीत कौर। ऑप्शन इंग्लिश पे देख सकते हैं आप, सभी लोग इस अच्छी तरह से जानते हैं। और अपना अगला क्वेश्चन जो है ये जीके का क्वेश्चन है और अपना डीओपी में भी कभी-कभी शामिल कर लिया जाता है, ठीक है। क्या है, When the world post day is celebrated in India, विश्व डाक दिवस कब मनाई जाती है, मनाया जाता है। 36 नंबर का क्वेश्चन है और सही आंसर इसका आप सभी को पता है 9 अक्टूबर। अगला क्वेश्चन है, बद्रीनाथ डैश नदी के तट पर स्थित है। बद्रीनाथ डैश नदी के तट पर स्थित है, तो हमारा सही आंसर यहाँ पे 37 नंबर का जो क्वेश्चन है इसका हो जाएगा अलकनंदा, अलकनंदा पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे यहाँ पे 38 नंबर पे है, भारत की किस, ठीक है, वृत्तचित्र लघु फिल्म ने 2023 में सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र लघु फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीता है? फिल्म तो है एलिफेंट वाली, whispers, the elephant whispers movie देखे होंगे आप अच्छी तरह से, याद ही होगा। महाभारत के किस पर्व में भगवत गीता है? महाभारत के किस पर्व में भगवत गीता है? वन पर्व, भीष्म पर्व, द्रोण पर्व, शांति पर्व। 39 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे आपका पहुंचता है और इस क्वेश्चन नंबर का जो सही आंसर है तो बी ऑप्शन है, भीष्म पर्व में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसी यात्रा के विरोध के दौरान रिजल्ट ऑफ द इंजीरियस चोट है यहाँ पे, साइमन कमीशन, किंग जॉर्ज पंचम, ठीक है, क्रिप्स मिशन और महारानी विक्टोरिया। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे 40 नंबर का पहला है, साइमन कमीशन जो है ये साइमन कमीशन पे। चलिए मैथ के क्वेश्चन की ओर हम आगे बढ़ते हैं। मैथ के क्वेश्चन को सॉल्व करना है, सही आंसर आपको भी कमेंट करना है। यदि आप सॉल्व कर पा रहे हैं तो जल्दी जल्दी आप भी सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले दिया गया है जो क्वेश्चन है 16 प्लस बारह, ठीक है, 12 के साथ में गुणे अठारह बटे बहत्तर है, तो हम इसे इस तरह से लिखेंगे, आप ध्यान से देखिएगा। इस बोर्ड मास के क्वेश्चन में कई बार गलती हो जाती है। बहत्तर माइनस छः है। आप अगले स्टेप में क्या कर सकते हैं, इसको जो है नीचे लिख सकते हैं डायरेक्टली प्लस बारह गुणे अठारह बटे बहत्तर आपका नीचे आ जाएगा, माइनस का छः रहेगा, ठीक है। अब इसे आप सॉल्व करेंगे, अठारह चौके बहत्तर होता है और चार त्याई बारह होता है, ठीक है। सोलह प्लस तीन माइनस छः और इस छः से सोल सोलह को घटा देंगे तो दस प्लस तीन हो जाएगा, जहां से आपका आंसर तेरह बनेगा। तो तेरह आंसर सी पे कहलाता है, ठीक है। फोर्टी वन का आंसर आपका पहला नंबर।
इसके साथ ही बाकी कैलकुलेशन आप करिएगा, हम थोड़ा सा यहाँ पे हिंट करेंगे इस क्वेश्चन पे। देखिए भिन्न का सवाल है, जहाँ पे हम भिन्न वाले में जो है अंश बटे हर, ठीक है, ये नीचे वाली संख्या को अगर हम सेम नहीं देखते तो उसको हम सेम बनाते हैं, उसके बाद में हल करते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है सेम पहले से है तो हमें सिर्फ सॉल्व करना है। 145 बटे में 192 माइनस पहले से है और कोष्टक में माइनस एट्टी थ्री है, एट्टी थ्री है, ठीक है, और बटे में 192। तो आप इसे किस प्रकार से करें, करेंगे सॉल्व जो है, तो आप देखिए सबसे पहले हम देखेंगे ये माइनस और ये ऊपर का माइनस, ये दोनों माइनस जो है आपस में मिल जाएंगे, तो 145 और ये प्लस हो जाएगा 83 और नीचे एक बार हम लिखेंगे 192 और इन दोनों को आपको क्या करना है, जोड़ देना है। 228 बटे एक सौ बयानबे आएगा, ठीक है, और इसे आप जो है किससे काटेंगे, 12 से आप इसे काट देंगे, 12 से दोनों जो है बराबर भागों में कट जाएगा, तो 19 बटे जो है 16 प्राप्त हो जाएगा आपको। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है। क्वेश्चन तो बहुत सिंपल है, लेकिन इसको सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा दिमाग भी लगाना पड़ेगा। क्या बोला गया है कि 500 स्टूडेंट हैं एक स्कूल पे, जिसमें से जो है 38% क्या है, बॉयज़ है, और यहाँ पे आपसे पूछा गया है लड़के और लड़कियों का डिफरेंस कितना है, लड़के और लड़कियों का डिफरेंस कितना है ये बताना है। तो हम सबसे पहले 500 टोटल छात्र हैं, इसमें से हम जो है 38% क्या निकाल लेंगे, बच्चे निकाल लेंगे, लड़के कितने हैं। तो यहाँ से जीरो जीरो से ये कैंसिल हो जाएगा, पाँच गुणे अड़तीस आपको करना है। क्या करेंगे, पाँच गुणे अड़तीस तो एक सौ नब्बे आपको मिलेगा। मतलब 500 टोटल बच्चों में से 190 लड़के हैं, तो इसमें से जो बचा वो लड़कियां कहला जाएंगी। तो बचा कितना, 310। 310 लड़कियां हैं, 190 जो है लड़के हैं। ये हो गए आप बॉयज और ये हो गई गर्ल्स, और इन दोनों का अंतर करना है, 310 माइनस 190, इन दोनों का माइनस करेंगे, अंतर निकालेंगे, वही आपका सही आंसर कहलाएगा। और इन दोनों के बीच का डिफरेंस होता है 120, और 120 यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में आपको मिलेगा, कुछ इस प्रकार से। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है बहुत ही सिंपल है, यदि आप हमेशा मैथ सॉल्व करते हैं तो इसे आसानी से कर सकते हैं। 133 जो है एक संख्या का 19% है, तो आप यहाँ पे देखें 19 का गुणा करना है इन सभी ऑप्शन में से, और जिसमें 19 का गुणा करने से 133 आ जाए वही आपका सही ऑप्शन है। तो 19 गुणे सात, उन्नीस सत्ते एक सौ तैतीस होता है, एक तीन तीन, ठीक है। परसेंट यहाँ पे दिया गया है तो आप इसे किस प्रकार से काटेंगे, तो चलिए देखते हैं। हम निकालेंगे 700 का 19%, तो 19% है तो बट्टे में हम 100 लगाएंगे, इसे हम 100 से काटेंगे, 19 गुणे सात आएगा और इसे 133% ये निकल जाएगा। तो सही आंसर आपका कौन सा हुआ, ऑप्शन हुआ सही बी।
कभी-कभी आप सवालों को इस प्रकार से भी सॉल्व कर सकते हैं। अब एक क्वेश्चन ये पूछा गया है, यहाँ पे जो है दोनों हिंदी और इंग्लिश, यहाँ पे थोड़ा छोटा करेंगे साइज हम ताकि आपको बराबर दिखे। अब यहाँ पे आप देखेंगे क्या बोला गया है, राम राव, ठीक है, नहीं, एक बैंक से दस पैसे प्रति दस रुपए, दस पैसे प्रति दस रुपए प्रति माह की दर से चौवन सौ रुपए लोन लिया है, एक वर्ष के लिए ब्याज की गणना करें। ध्यान से समझना है यहाँ पे आप, दस पैसा, ठीक है, दस पैसा जो है दस रुपए में, दस रुपए में तो एक रुपए कितने पैसे में होता है, सौ पैसे में, तो यहाँ पे हम दस से गुणा कर देते हैं, गुणे हम दस करेंगे इधर भी, गुणे हम दस करेंगे इधर भी, दस गुणे दस करेंगे तो यहाँ पे हमारा सौ रुपए हो जाएगा, सौ रुपए, और यहाँ से हम करेंगे तो सौ पैसा हो जाएगा, सौ पैसा, सौ पैसा, सौ पैसा बराबर एक रुपए, मतलब सौ रुपए में एक रुपए ब्याज लगती है, ठीक है, सौ रुपए में एक रुपए ब्याज लगती है, एक परसेंट कहलाया। तो इस प्रकार से चौवन सौ रुपए का क्या निकालना है, ब्याज, तो सौ का एक रुपए, तो चौवन सौ का चौवन रुपए ब्याज एक महीने की, एक माह की हो गई, एक माह की। महीना का बोला गया, प्रति माह बोला गया है, और पूछा गया है एक वर्ष में कितना होगा। एक वर्ष में मतलब चौवन गुणे बारह महीने होते हैं, तो हम चौवन गुणे बारह कर देंगे, यहाँ पे छह सौ अड़तालीस आपका आंसर आ जाएगा। तो आंसर यहाँ पे किसने सबमिट किया, पैंतालीस का, किसी ने नहीं। तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हो पैंतालीस का आंसर। चलिए अगला देखते हैं छियालीस नंबर पे, और छियालीस नंबर का क्वेश्चन भी बहुत ही सिंपल है। क्या बोला गया है कि एक टेलीविजन जो है, कोई व्यक्ति जो है एक टेलीविजन तेईस हजार रुपए में खरीदा, ठीक है, तेईस हजार रुपए में खरीदता है और उसे जो है बेच देता है, सोल्ड, बेच दिया गया है, कितने में बेचा गया है, इक्कीस हजार आठ सौ पचास रुपए में। जाहिर सी बात है महंगे रेट में खरीदा है और घाटे में बेचा है तो इसे हानि होगी, और कितने रुपए का हानि हुआ है, इन दोनों के बीच का आप करेंगे माइनस या अंतर निकालेंगे तो आपको पड़ेगा यहाँ पे ग्यारह सौ पचास, इन दोनों का डिफरेंस आएगा, दोनों के बीच का। हानि हम कैसे निकालेंगे, पहले जो हानि हुआ ग्यारह सौ पचास बटे के नीचे हम उसे लिखेंगे जो हमारा क्रय मूल्य है जितने में उस, उसने खरीदा है, और गुणे में हम लगाएंगे सौ।
जीरो जीरो एक दो और एक जीरो यहाँ का, एक जीरो यहाँ का, हमारे पास में बचा एक सौ पंद्रह बटे में तेईस, और तेईस से पंचे हो जाएगा एक सौ पंद्रह, पाँच बार में ये पूरा कट जाएगा और इस प्रकार से हमारा पाँच परसेंट ये प्राप्त होगा। कितना हुआ, पाँच परसेंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा, राइट। चलिए लगभग आपको यहाँ पे अच्छी तरह से सवाल समझ में आ गया है। आगे चलते हैं। हमारा जो क्वेश्चन है ये टाइम दूरी का है और बहुत ही सही क्वेश्चन है, ठीक है। कई बार इस प्रकार से क्वेश्चन आ जाते हैं लेकिन जो है गलतियां हो जाती हैं, आप सॉल्व नहीं कर पाते। आप में से यहाँ पे कोई भी हो सकते हैं जिन्हें मैथ थोड़ी कम आती होगी। एक कार छः घंटे में साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दूरी तय करती है, मतलब कि यहाँ पे दूरी का फार्मूला क्या होता है, दूरी बराबर होता है स्पीड गुणे टाइम। तो स्पीड इसकी दी गई है साठ किलोमीटर, ठीक है, और टाइम भी दिया गया है साठ गुणे छः। अगला सवाल पूछा गया है अस्सी किलोमीटर जाना है तो वो कितने समय में, तो समान दूरी कितने समय में तय करेगी। तो अस्सी किलोमीटर की रफ्तार से जाएगी तो यहाँ पे हम टाइम निकाल लेते हैं टी को। तो आपके पास में कैसे निकलेगा, टी बराबर हो जाएगा यहाँ पे साठ गुणे छः बटे में अस्सी, तो एक जीरो से एक जीरो आपका कटेगा और इन दोनों के बीच का आपको निकालना है अंतर, सॉरी ये। अब इसे आप भाग दे सकते हैं, आठ चौके बत्तीस, चार बार में कटेगा, ये है चार सही एक बटे दो घंटे, ये सही आंसर है आपका, राइट। तो इसे आप किस प्रकार से निकालेंगे, आप चार से काट देते हैं, चलिए चार से काटते हैं, चार नाई छत्तीस होगा और चार दूनी आठ हो जाएगा। यहाँ पे आप इस प्रकार से काट सकते हैं। अब हमारे पास में क्या बचा है, नौ दो, तो दो चौके आठ और यहाँ पे एक बचा तो ये दो। आप इस भिन्न को इस प्रकार से तोड़ सकते हैं। पहले आप इसे सरल करेंगे, सरल करने के बाद में इसे तोड़ देंगे, तो इस प्रकार से चार सही एक बटे दो हो जाएगा। अच्छा, बटे भी यहाँ पे कमेंट में लिखा जाता है। एवरेज का जो, जो सवाल है, एवरेज से पूछा गया यहाँ पे है, दसवीं कक्षा में कक्षा की परीक्षा परीक्षा में गणित को छोड़कर पांच विषय में मनाली ने, ठीक है, अंकों का औसत बासठ था, मतलब कि पांच विषय में एवरेज उसका बासठ, तो टोटल अंक कितने हो जाएंगे। आप यहाँ पे क्या करेंगे, इन दोनों का कर देंगे मल्टीप्लाई, ठीक है, पांच गुणे बासठ। फिर क्या बोला गया है, गणित सहित छह विषयों में अंकों का औसत क्या था, पैंसठ था, तो छह गुणे सिक्सटी फाइव और इन दोनों का जो है गुणा करेंगे और उसके बाद इसका जो है अंतर निकालेंगे तो दोनों का जो है औसत आपको प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। पाँच दूनी दस की जीरो, पाँच छः तीस, एक इकतीस, तो यहाँ पे तीन सौ दस, ठीक है, पाँच पैंतीस, यहाँ पे सॉरी छः पंचे तीस, जीरो छः छः छत्तीस और छत्तीस और तीन नौ, थ्री नाइन। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा तीन सौ नब्बे और तीन सौ दस, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वह अस्सी है। तो अस्सी यहाँ पे जो है उसका आंसर हो जाएगा मैथ में। चलिए हमारे पास में दो सवाल और बचे हैं जो बहुत ही सिंपल हैं और इन्हें भी आप देख सकते हैं। सोलह आदमी एक काम को अठारह दिन दिन में कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे फार्मूला लगाते हैं मैन, ठीक है, दिन या डे और यहाँ पे समय, टाइम, हावर, ठीक है, बटे यहाँ पे वर्क, जितना काम रहता है बराबर। अगली बार में भी हम वही चीज़ लेते हैं, जो चीज़ नहीं रहती है उसे हम मान लेते हैं कि उसका वैल्यू एक होगा या हम उसे लिखते ही नहीं है। वन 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 वन, दूसरी टाइम में हम टू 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 लिखते हैं। अब मान लीजिए हमारे पास में सोलह आदमी और अठारह दिन बस दिया है, तो मैन मतलब आदमी हो गए तो सोलह और दिन दिया है मतलब डी का मान दिया है अठारह, तो अठारह लिखेंगे, बराबर करेंगे, बाकी चीज़ नहीं है तो हम इसे छोड़ देंगे। अब कहाँ जाएंगे हम आगे, बारह आदमी बोला गया है और डी पूछा गया है, मतलब कि यहाँ पे बारह गुणे में हम डी लिखेंगे, ज्ञात हो जाएगा। बारह को आप क्या लिख सकते हैं, तीन गुणे चार, अलग अलग काट देंगे, तीन से आप इसे तीन तीन छंग अठारह छः बार में, चार से चार चौके सोलह, इस प्रकार से, ठीक है। अब आपके पास में बचा क्या, छः गुणे चार बराबर डी और चार छंग चौबीस बराबर डी, तो डी का मान यहाँ पे चौबीस आपका बी आंसर पे आ जाएगा, राइट। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है कि एक फाइनेंस कंपनी ने क्या किया है, नौ हज़ार पाँच सौ चालीस रुपए में शेयर बेचे हैं, इतने रुपए में उसने शेयर बेचे हैं, ठीक है। और एक शेयर की कीमत कितनी है, पैंतालीस रुपए है। एक शेयर की कीमत पैंतालीस रुपए है, तो टोटल कितने शेयर बेचे गए हैं ये बताना है, ठीक है। टोटल कितने शेयर बेचे गए तो आप इसे कैसे देखेंगे, मान लो नौ हज़ार पाँच सौ चालीस है, तो इसे आप जो है पैंतालीस से भाग दे दोगे तो सही आंसर आपको जो है प्राप्त हो जाएगा दो सौ बारह। दो सौ बारह शेयर बेचे गए हैं। बस पचास क्वेश्चन जो है हमने सॉल्व कर दिए हैं, समय थोड़ा सा जरूर लगा। इस प्रकार से आपको भी जो है एक घंटे में पूरा पेपर सॉल्व करना है। आपको एक घंटे में पूरा पेपर को सॉल्व करने का अपना जो है कैपेसिटी बनाना है, जिसमें से आप दस क्वेश्चन मैथ के सॉल्व करें, दस जीके के सॉल्व करें और तीस क्वेश्चन आप डीओपी के सॉल्व करें। यदि आप MTS Postman के Exam दे रहे हैं।